अलो फ्रेंट्स आज की वीडियो में हम बेबी गर्ल की बहुत ही ब्यूटिफुल से फ्रॉक की करने में आपको समझाने बाली हूँ देखिए हमने पहले कपड़ा इस तरह रखा हुआ है हमारे पास तो अभी इसको इस तरह से हमने फोल्ड कर लेना है कि इस तरह से फोल कर लिए हमने इसके बाद इसको इस daar से डबू फोल कर लेना है जिस तरह से में ने की आए इस तरह से आपने डबल कर के रख लिए और अब हम यह देखिए इसके जो चुड़ाई है हमारे पास 11 इंच है और इसकी जो लेंथ है हमारे पास 13 इंच हमने इसकी टोटल लेंथ लिए अब ही हम इसके बाद यह देखिए यह निशान लगाएंगे 12 इंच के ऊपर यह 12 इंच के ऊपर हमने निशान लगा लिया है और इस साइट के ऊपर हमने जह दस इंच के ऊपर लगाना है इस निशान चाहर यहां पे 13 इंच पर लगा लिया है—ँपने..ON Scott इसको जहांसे रांप शेप notion एस तरह से त्वढ़ा रांप शेप दे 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 नए इस तरह यह देखिए जहांसे इस तरह हमने गुलाई दे दे नीए कपड़े खो गुलाई देने के बाद हमने इसकी कटिंग कर लेंगे पहले हम कि कटिंग कर लिए हमने अभी हम यहां से इसके नेक कटिंग करेंगे नेक कटिंग के लिए हमने यहां से दो इंची इधर से रखा है और दो इंची हमने इधर से रख लेन यहां से यहां से भी इसको थोड़ी गुलाई दे देने हैं हमने इस बिखिए ऐसे गुलाई देखकर इसकी कटिंग करनी है हमने यहां से कटिंग कर लिए है अभी हमने अभी हमने इसके बाद जांपर कि ढाई इसके बाद इसरे को हमने तीने इंच के उपर एक निशान लगाने है यहाँ पर तीने इंच के ऋपर यह निशान लगा लिए हमने और उसके बाद हमने तीन इंची नीचे से छोड़ना है जहां पर भी तीन इंच पर हमने एक निशान लगा लिया है अभी हम इसको इस तरह से सीधा कर देंगे जो हमने लगाया है निशान सीधा यह रिखिए और इसके बाद हमने थोड़ा जहां से छोड़कर जैसे कि हम बाजू की कार्ट डालते तो बाजू के लिए हमिने के कटिंग कर रहे दयों इस मारकिंग कर रहे हैं तो अभी हम test कि दो इंच छोड़ कर प्रोत मिला देना इसको कि इस तरह से कि तो अभी हम इस कर एंगे पेले इदर से और फिर ये वाली रहा है से हम इसकी करलेंगे यहां से देखें कितना सिंपल सा फरोक है। आप बहुत ही असानी के साथ घर पे Bizको कट अर बैस को कटिंग करकर पना सकती हो पांच मिन्ट पे इसकी आप कटिंग कर लोगे है इतनी सिम्पल कटिंग है इसकी अभी हम पहले इसको इस तरफ से कटिंग कर लेंगे उसके बाद इस साइट से हम इसकी कटिंग कर लेंगे इसकी आप देखी रहे होगी यह इसकी बाजू होगी और यह फ्रॉक होगी अभी आपको मैं खोल के दिखा दूं यहां की तो ये वान साइड की ये वाली बाजू और वान साइड की ये वाली बाजू होगी है हमारी तो दोनों साइड की ये हमारी बाजू होगी अभी हम इसको यहां से कट कर लेंगे इसकी बन साइड यह है और इसकी जो ट्रेकिन साइड है वो भी मैं आपको दिखा दूँ वो यह रही देखिए कितनी ब्यूटिफल से यह फुल घेर की फ्रॉक जे बनकर हमारे पास रेडी होती है तो आप इस तरह से लेकिए इसकी कटिंग बहुत ही असानी के साथ इसकी कटिंग कर सकते हो अगर आप इसकी थोड़ी लैंथ रखोगे और जैसे कि आप कपड़े के उपर कटिंग करोगे तो और भी अच्छे से जे इसकी कटिंग होगी तो इसका और भी घेर अच्छे से आएगा